ब कि आलसे नहीं हो रहा हुए लिए अनकिसे बीड नहीं हो रहा है इसा इस जिए सर्विस musste बंज ईए बताना बोड़ा है कि क्या बोल रहा है 60 60 साल का ugra अबी तक साधी नहीं हुखा बोल रहा है so hello good afternoon and namaste to everyone this is yoaishanth and welcome to my europe channel नए वलॉग लेकर आ गया हुँ आज कोने वाला है आज का ब्लॉग कई में अपना डियर्वल का जो चेन है बहुत ट्राय हो गया है एंड तोड़ा चेन करें लूब करना है तोड़ा साफ सब्सक्राइब करना है कि यह वार जब भी चलता हु इतना ज्यादा डर्सट होता है पूरा गाड़ी डिस्टी डिस्टी हो गया है तो सबसे पहले मुझे अभी जाना पड़ेगा मोटो रीजर पर ही जाओंगा वहां पर चाके वहां से मैं जो मोटोल का वह होता है जैन स्प्रे होता है जैन लूप में वह लेकर आऊंगा एंड उसके बाद सब जैन क्लीन और उसके बाद करेंगे गाड़ी का साफ सफाइ करेंगे तो गई अभी निकलते हैं सूब जो के सो गईस लेट्स मुव लइस मोफ ओके गाइस तो मैं निकल गया हूँ ना पारकिंग से एंडर रोट बहार हाईवे पे निकल गया हूँ तो चलो गईस पॉन से वाला हो मोट मोटूरीजर मतलब वह जो चेंड स्प्रेय है लिए फाली वह खरीदने के लिए नहीं जा रहा हूं आप पर मेरा दूसरा काम भी है दूसरा काम क्या है बोले तो मैंने जो हलमेट लिया था मैंने वीडियो पर आप सबको दिखा दिया है वह वाला हलमेट का क्या हुआ कि जो वह चैक पैट होता है ना उसका चैक पैट मतलब में निकल जा रहा है अगर तुम मतलब आराम से पहनो भी ना तो एकदम निकल के बाहर आ रहा है इसलिए मैंने उन सब को फिक्स करनी के किया मुझे फिर भी निंकल रहा है फिर भी सॉल नहीं हो बात वह इसलिए वह जो हैलमेट है रिटन करने के लिए पावर स्पोर्ट्स जो है उनका इमेल पर इमेल करके बोला था कि हैमेट इफेक्टिव है इसका यह जो जो चिक पैट जो निकल जा रहा है अंदर फिक्स नही पर विरेज करके दिया मुझे इमेल किये थे और आफ्टर दाट फिर उन लोग ने बोला कि जो चिक पैट निकल रहा है वह वाला जो डिफेक्ट वो डिफेक्ट है नहीं है तुम फिर से एक बार वहां पे जाके फिक्स करवाओ नहीं तो एससर लियाउट है जो यहां पे सब्सक्रीज बात करो फिक्सितिके फबनें तो कर लिया है और जो उनलोगे के साथ बात करो और यहां और विला एमेल आया मुझे अब ग करसित तो पहले तो है मैंने बोला कि क्या वेन है तो इनहों पर से बतलब हमस्या इमेल आया है मुझेकि आभी टिकेट रहारा तो नएंटे किया है और खाल परशो नहीं तो आज भी ले जा सकते हैं वह से मैंने हल बिए इन पोटी बोले नहीं भुटने स ! कि नोटीयन दिए हुल में तो इन लोटे सूंडे कर लेगा है elite हलमेट भी टो हां काइस नहीं हैं Kुणव तो भी थेला लेकिन अभी तक भी देख सकते हैं मेरा SM के ही है अभी तक सिगनल भाई सहाब यह सिगनल के आगे पर ही है वो जो दुकान मोटो रीजर कर दो कि अधार वाई सहाब जो सिगनल तो खुल गया देखा था हाँ तो खुला है कि अधार आज अपना डेविल को पूरा चमका डालेंगे चमका डालेंगे देखिया ना इतना ज्यादा धूल उड़ता है ना अगर बाई को अच्छे से धो के साफ करके रखा भी तो दो दिन पे दो दिन चला है तो पूरा धूल धूल हो जाता है इसलिए आज मैं अपना डेविल का क्लेनिक्स करने वाला हूं तो चलो गाइस में पहुंच गया मोटो रीजर यहीं पर है अगरे तो चलो जाके मैं पहले वो सब खरीद लेता हूं उसके बात भी करता हूं उसके बाद मिलते हैं ओके गई तो मैंने यहां से जो अपना सामन लेना था वो ले लिया एंड यहां पर ज्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए मैं सीधा निकल रहा हूं अभी यहीं से क् की जाके साफ भी करना है ना गाड़ी को इसलिए मैं थोड़ी देर बात किया उन लोग के साथ कि मतलब हैलमेट का क्या हो रहा है तो अगर आज कल पे नहीं हूं अभी तो नेक्स्ट विक कंफर्म हो जाएगा बोल रहे थे मेभी हो जाएगा फिंग पॉस्ट पर अभी यहा तो चलो गईज लगिया है रेल लाइट मॉठोरी डरोप एंधा टो चलो गईज़ खुल गया है सिग्नल व यहां पे पश्जा रहा था जैसे में मोठोरीजर से sackल के वहां से आया भेसे ही अफने ऑसे इसको ट्रेफेक पर मिकुले एसे हुआ चलो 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 बागो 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 ज़्दी वबागो चलदी वेगो गईस तो है तो कैसा हो पता नहीं साहे तह ये हफ़ताArega के नहीं अपना नया वाला हेलमेट खरीत तो लिया पैन नहीं पा रहा हूं यार दुख लग रहा है बहुत ज्यादा कोई नहीं आई जाएगा आई ट्रस्ट इन दैम एंड गाईज आ जो का लास्टाइम में गया था ना एमजी रोट वहां पे वह अपना रेडियेटर ग्रेल और करने के लिए जो औरीजिनल वान होता है जो कंपनी से आता है वह वाला वह मैं उस दिन गया था उस दिन तो बंद था और उसके बाद में नहीं गया कल मैंने फोन करके पुछा था मैं सोचना था कि सिदा जाओं बोल करके तो उन्होंने बोला कि मुझे कल स्टॉक नहीं आया है इसे लिए मैंने आपको अप्डेट नहीं किया है जैसे ही स्टॉक आएगा मैं आपको मैं फोन करके बुला लूंगा बोला है असाय तो बाइदी एंड ओफ दिस मंत सायद आएगा ऐसा बोल रहे थे पता नहीं कने बूल सकते है तक तो होप करते कि की आज जल्दी आजाय क्योंकि मुझे ताड़ी हीट हो जा रहा रहा है तो पर उसे गर्म इतना ज्याद है थोड़ी दिर गैड़ी चला है आभी तो इतना ज्यादा हीट का सिगनल आ जाता है तो मुझे चेंज करवा नहीं पड़ेगा अगर वो फैन एर इंटेक अच्छे से नहीं कर पा रहा है तो रेडियेटर भी खराब हो सकता है इसे लिए मुझे चांस नहीं लेना है जितना जल्दी हो सके मैं इसको चेंज कर वा लूंगा एन गईस वॉन तिंग आप लोग मेरा वीडियो तो देख रहे हैं लेकिन कोई भी लाइक नहीं कर रहा है एद एवन कमेंट भी नहीं कर रहे है तो प्लीज अगर आप लोग को अच्छा लग तव क्या कमने करने चाहते हैं वो सब कर दीजे लिख दीजे जो भी हो जैसा भी ह कमेंट्स एंड प्लीज सब्सक्राइब भी कर दिजिए मेरा चैनल को क्योंकि 100% में से 80% जो अंसब्सक्राइब लोग है वो देख रहे है मेरा वीडियो जैंड सब्सक्राइब वन्स 20% देख रहे हैं जो भी 80% है अगर आप लोग को मेरा वीडियो अच्छा लगता है तो प् कि अभी सीधा जाके कि आप करेले में सायद उपर जाके वो सब गाड़ी साफ अपना डेविल साफ करने के लिए कपड़ा वो सब में लेकर रहूंगा एंद उसके बाद मिलते हैं नीचे जहां पर मैं अपना डेविल को रखता हूं कि अभी शुरू करते हैं अपना डेविल को साफ करना के देखें कि माइक्रोफाइबर क्यों इसको टावल और एक छोटा सब्सक्राइब टोपी लेकर रहा है जो में यूज नहीं करता साफ करने के लिए तो चलो बाइक को मैंने बाहर ही रख रहा है बाहर मतलब पूरा बाहर नहीं मैंने रखा है यहां पर तो साइद मैं यहां पर ही करूंगा साफ तो चलो लगाइस स्टेट्यों तो चलो गईस सबसे पहले आप सबको मैं दिखाता हूं अपना चेन का हाला क्या हो गया देखिए पूरा ट्राइब पूरा ट्राइब हो गया इससे लिए मतलब साइद इस प्लीन तो नहीं करना पड़ेगा चेन को की। आप circuits ने कि अधी करना पड़ेगा लेकिन करना पड़ेगे सबसे पहले मैं कर लेता हूं तौक कर लेता हूं मुशने fiq चनल बेंट उसके लिए मैंने एक बाई को को एक लिए बोला भी है कि मेरे पास मोटो जैक नहीं है टायर रोलर भी नहीं है इसलिए कुछ करना तो थोड़ा मुस्किली पड़ जाएगा तो चलो सबसे प्रेंद कर लेते हैं इसका प्लीनिग इस सो गईज लेट स्टाट क्लीनिग सबसे रड़ में इसलिएक आपिस लेट थाे यागा झाल झाल कर्स्टेखी कर्स्टेखी जुएले क्याक, झाल झाल क्या झाल मैंने पूरा गाड़ी का वाड़ी है वो झाप कर दिया हूं कि पूरा एकदम में लिख और ठीकिक करना है तो मैंने धर वाइक को मैंने तोड़ा कि खुद से नहीं कर सकता है क्योंकि असको नदब ऐसे एक साइट पर टिल्ट करना पड़ता है तो खुछ से नहीं होगा क्योंकि एक साइट पर बाइक को एंडल भी करना पड़ेगा तो नहीं होगा तो नहीं होगा तो देखिए गैस मैंने यह लेकर आया है वहां से जाके इसका मुझे पड़ा कितना 255 पड़ा है 150 ml का है तो गई सचलो अभी करते हैं इसका चेंड लूप क्या वागे काई इसको एसे टेल्ट करके रखना बहुत मुस्किल है और मुझे नहीं लगता है कि भाई इसको समाल पाइगा है ऐसे टील्ट करके जिया तो पुरा गिलिया है तो खतम तो इससे लिए मैं अब पूर्ट आप एक्साइट पर करूंगा विए टायर को इस पिन करके तो पीद इसका अब इसको बचाएं तो कि अग्ष्ट कर लिया अब इसको अब अब आपके आपके एसे करना पड़ेंगा नहीं को नहीं होगा इसलिए ना गईट मुझे आपके नहीं तो टायर रोलर लेना ही पड़ेगा नहीं तो नहीं होगा या चेंग करना चेंग करना खुछ से बहुत मुश्किल है अगर मोटो जेक नहीं है तो अगर मोटो जेक आया तो यहां तो एक साइट पर टाएगे हम पाईक को अब तीच करने का जरूरत नहीं था और क्योंकि मैंने कितना दो तीन दीन ही तो हुआ है तो वाश किया था और उतना ज्यादा कीचर पे भी नहीं चलाओ मैं तो ज्यादा चेंग करने का जरूरत नहीं था लेकिन लूप करने का बहुत जरूरत था क्योंकि पूरा ड्राय हो चुका थ जैसे कि मैंने आप सब को दिखाया तो गाइस देखिए आफ्टर लूविंग ऐसा लग रहा है देखिए अभी ओईली हो गया है पुरा ईपस्टिक कर मुझे अंदर पर कना डालना था लेकिन नहीं डाला अब फ्यरी से मुझे इसका टायर का रिम सब्साफ करना पड़ेगा आशे कि मैंने अंदर पर कना अज़वर्य इसका न lavoro कर दिया लेले टायर पर कर संदे सब्सकिक्रंखक और शलीन है तो कि तोड़ी देर इसको ड्राइ करने के लिए चोड़ देंगे अभी चला आया तो फिर से दुल्मीटी पकड़ लेता है इसको थोड़ा ड्राइ ओने ही यहां से यह बॉल्ट निकलाया है पता नहीं क्या है क्या है कुमेरा कौश साइड का फ्रेरिंग थे राइड साइड का जो फेरिंग है यहां से यह बॉल्ट निकलाया पता नहीं क्या है अभी मुझे इसको फिगार आउट करना पड़ेगा कि यह क्या है तो मैं इसको खोल के देह लेता हूं क्या है इस हिंदान पिए सब्सक्राइब कि यहां सब्सक्राइब करने के अग्ला गया लेकिं झेल क्यों गया निकल कैसे गया दो मोई 12 बसंव नहीं अंदर नहीं के इस प्लपड़ penalty को होगा मैं जोगे करने का सब्सक्राइब करता हूं एवन इस चीज को भी टालना पड़े गा अंदर या भी फिगार आॉट करना पड़ेगा नहीं तो पाद में तो उस्किल हो जाएगा बात में अब जाते पुरा सर्वी सेंटर जाता हूं यहीं निजदिक पर ज्यादा दूर तो नहीं है तो गैस मैं सर्वी सेंटर पर पहुंच गया हूं यहां पर अपना ब्रधर फईज देख रहा है क्या हुआ है ब्रो आई तो बोलो आई बाई बाई तो इसका जो एक जो मैंने दिखाया था थोटा सन नट नट है उसके क्या बलता है नट बलता है बल्टू बलता है ब्रो ्वलक का अपना सेंटर नम आपना बाक से रविश करवाता ओं मेरा रोंसे बहुत है तो महीम क्या हुआ हरा मैं क्या हुआ है मैं का बेटी नाम क्या है एhmen वहीं ग्रूने है निखिटा निकिता श्री मैम का बेटी है और मैम के साथ भी मुझे बात करना है वो जो मैंने रेडियेटर का वो जो ग्रिल बोला था तो मैं जा के बात करता हूं उनके साथ मैम लास्त नमेने बोला था ना जो रेडियेटर का ग्रिल वो आया के स्टॉक नहीं है ना कर दीजिए आःई अधर ने किया है थैर हुआ इस्टले काव स सद्वेक। बीणार मतनुप एडिला ये इंऩ इधयर अब टक शादी नहीं हुआ चानल नमस्तने पीं अब दक कसी नहीं हुआ होगएा सक्कृत्ージ हाद्ड। यूटूब पे यूटूब पे जाएगा देखना चैनल देखते है ना यहां अंदर का बोल्ट में ब्लूज हो गया है और उसके क्या बलता है ब्रो रिबिट बलता है रिबिट क्यों मस्त्रे हो मैं तो गाइस फाइनली हो गया उदर पे पुरा नटी पुरा चेंज करना पड देख सकते हैं यहां पर नाया वाला डाला यह वाला यह वाला और यह तो पुरा नहीं है लेकिन तुछ आउसक नाया डाला है तो कैसे अभी चलते हुआ पर जाके एक तो फोटो की चूंगा तामनेल के लिए उसके बाद जाएंगे सिधा रूम को टोगे तोगे Bpos यह बहूंगे से द्लब्स कर लिया बाइक को साफ भी कर लिया एंड चोटा सा इस्यू मिला मुझे फैरिंग का जो नट बोल्ट होता है वो पुरा लूज हो गया था एंड तो गिर भी गया था मतलब नहीं मिला मुझे यहां पर एंड सर्विस सेंटर पर जा के फाईज ने पुरा काम कर दिया बाइज देखिए अपना डेवल यहां पर आज का वीडियो यही तक था बस एक चोटा सा कंटेंग बनाया मैंने तो वीडियो पंटीनू डालने के लिए बस तो गैज आज का वीडियो यही तक था अगर आप लोग को मेरा यह वीडियो अच्छा लागा तो प्लीज दो लाक यहां पर देख सकते हैं तो गैस आज के लिए पस इतना है तो गैस तो गैस तो गैस तेल देन आप आउट